नमस्कार, फिर Paisa Bolta Hai में आपका स्वागत है। मैं कल आपसे सेकेंडरी इनकम या PassiveIncome के आठ तरीके बारे में बात की थी। आज मैं ये बात करने के लिए आया हूँ क्यों मध्यम श्रेणी की लोगों अनेक समय कर्ज में डूबे हैं, क्यों वो कर्ज से वापस आकर FinancialFreedom के ओर जा नहीं जा सकते हैं, क्यों Middle Class में लोग कर्ज में ढूंढ रहे हैं, हर चीज़ के लिए कर्ज लेते हैं, उनके पास इमरजेंसी के लिए दस दिन का एक्सपेंसेस भी नहीं होता। अमेरिका में एक सर्वे किया था, अगर आपका इमरजेंसी हो जाए क्या आप थाउजेंड डॉलर्स ले सकते हो? नब्बे परसेंट लोगों के पास इमरजेंसी के लिए थाउजेंड डॉलर्स नहीं है। आज मैं सर्वे अगर सर्वे लूंगा कि इमरजेंसी कैश आपके लिए कितना होगा, एक महीने का अगर आपको तनख्वाह नहीं मिलेगा तो क्या आप एक महीना जी सकते हो? तो नब्बे परसेंट लोग ये बोलेंगे कि बिना तनख्वाह एक महीना का सर्वाइवल नामुमकिन है। इसका क्या कारण है, इसका विश्लेषण आज मैं करूंगा। इसके लिए मैंने आठ अनेक रीज़न पाया है। मैंने अभी दो हज़ार से तीन हज़ार लोगों से बात किया है दो तीन साल में, और उससे मैंने ये रीजंस को पता लगाया। पहले जो मिलेनियल हैं, नाइन्टीज़ किड्स हैं, वो कर्ज के बारे में सोचते ही नहीं है। ये उनको जानकारी नहीं है कि कर्ज एक बुरी चीज़ है। वो समझते हैं ईएमआई अच्छी चीज़ होती है और उनको बिना कठिनाई अकाउंट से चला जाता है। वो अपनी सैलरी से पचास परसेंट के ऊपर कर्ज लेते हैं ईएमआई भरने के लिए। एक उदाहरण दूंगा मैं, अगर उनका सैलरी तनख्वाह पच्चीस हज़ार है, वो तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार ईएमआई में ही चला जाएगा। तो किराए देना और दूसरे काम के लिए उनके पास पैसा नहीं है, वो कैश नहीं एक्यूमुलेट होगा, बैंक में कोई कैश ही नहीं होगा, तो उनको मिनिमम ड्यू चार्ज लगता रहेगा। अनेक लोग के पास उस सैलरी अकाउंट में क्रेडिट हो जातेगा। अगर सैलरी अकाउंट में ज़ीरो बैलेंस है, वो अकाउंट वो मेंटेन करेंगे। नौकरी छोड़ने के बाद वो बैंक ही उनको छोड़ देगा। एंड क्योंकि आधुनिक टेक्नोलॉजी के कारण अगर मैं एक बैंक में सैलरी अकाउंट रख रहा हूँ तो वो मुझे टेम्प्ट करेंगे कि मैं उनसे क्रेडिट कार्ड लूँ, पर्सनल लोन हूँ। वैसे ही डेट ट्रैप में मिलते हैं। मिलेनियल्स और नाइन्टीज़ किड्स ये सोचते हैं कि क्रेडिट कार्ड में आप जो मर्जी खरीद सकते हो और पैसा वापस नहीं भरना पड़ेगा। अगर पैसा वापस नहीं भरोगे तो ब्याज बढ़ेगा, आप कर्ज में जूझ कर डूब जाएंगे। दूसरा कारण ये है कि उनके पास आज कोई बजट नहीं है। आज तनख्वाह आ रहा है, अगर तीस तारीख को तनख्वाह है, दस तक सब पैसा ख़त्म हो जाएगा, और दसवीं तारीख से लेके मंथ एंड के लिए वे अगली चेक के लिए वेट करेंगे, पे चेक के लिए। इसमें कोई आइडिया नहीं है उनके पास वो कैसा पैसा खर्च करेंगे। मैंने ये एक तमिल की वीडियो में बोला है, आप डिफरेंट जार्स बनाइए, पैसा कैश में कन्वर्ट करिए, डिफरेंट जार्स में डालिए, और जो जब जार खाली हो जाएगा तो आप पैसा इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। एक ग्रॉसरी जार रखिए, एक नीड्स जार रखिए, एक वांट्स जार रखिए, और जो जो और एक फ्यूल के लिए एक बजट डालिए। अगर ये चारों खाली हो जाए तो आपके पास पैसा नहीं होगा। इसके साथ आपको एक सेविंग्स जार भी रखना चाहिए। चौथा, तीसरा पॉइंट है, इनके पास कोई इमरजेंसी फंड नहीं होती है। इमरजेंसी फंड ये होती है आपके निकटतम रिलेटिव्स, रिश्तेदार, माँ बाप, सास ससुर, भाई बहन, बेटी बेटा, पत्नी पति, ये सब बीमार हो जाएंगे या एक इमरजेंसी में आप फंस जाएंगे तो आपके पास कैश होना चाहिए। इसको हम इमरजेंसी कैश बोलते हैं। इसका कॉन्सेप्ट आज के लोगों के पास नहीं है। मैं ये बोलता हूँ कि इमरजेंसी कैश आप सोने में रखो, क्योंकि सोना का दाम भी बढ़ेगा और जब चाहे सोना को आप इमीडिएटली बिना कोई डॉक्यूमेंटेशन बैंक या फाइनेंस कंपनी में गिरवी रखकर पैसा आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। चौथा पॉइंट है, ये छोटे-छोटे बिजनेसमैन के जैसा के लिए है, मुझ जैसे बिजनेसमैन के लिए है, जो बहुत छोटे बिजनेस हैं, वो अपना तनख्वाह बाहर नहीं निकालते हैं, वो एक बड़ा गलती करते हैं। वो पर्सनल फाइनेंस और कंपनी फाइनेंस को मिक्स करते हैं, दोनों को सेपरेट नहीं रखते हैं, तो ये सब मिलजुल हो जाता है। जब बिजनेस में प्रेशर होता है तो घर में दिखता है, अगर घर में प्रेशर है वो भी बिजनेस को दिखता है। इसीलिए इसका कारण ये है कि वो अपने आप को रेगुलरली तनख्वाह नहीं देते हैं। वो सोचते हैं जो कंपनी में पैसा है वो अपना पैसा है, उसको खर्च कर सकते हैं, जो मर्जी कर सकते हैं, तो आपका बिजनेस भी डूब जाएगा, आपका पर्सनल लाइफ भी बहुत मिजरेबल होगा। पांचवी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ही है कि आप कितना खर्च कर रहे हो। खर्च करने का आपके पास कोई प्लान है कि नहीं। आज की युवा के पास खर्चा के बारे में सोचते नहीं है। जब तक पैसा बैंक में है वो खर्च करते रहे हैं, और जब पर पैसा खत्म हो जाता है वो कर्जा लेके खर्च करते हैं। इन सब कारण उनके पास पैसा नहीं बचता है। जो एक्सपेंसेस हैं वो ज़्यादा है, जो सेविंग्स हैं वो कम है। इसीलिए आज की Middle Class श्रेणी कितना भी पैसा कमाए कोई FinancialFreedom के पास नहीं जा रहे हैं, वो सब पैसा खर्च कर रहे हैं। छठी पॉइंट ये है, उनको ये पता नहीं है कि असेट क्या होती है, लाइबिलिटी क्या होती है। हमको असेट अक्यूमुलेट करना चाहिए, ना कि हम लाइबिलिटी अक्यूमुलेट करें। आज इक्यावन के पास एक का गाड़ी लाइबिलिटी है। अगर आप गाड़ी बाहर डीलरशिप से ले लेते हो, बाहर ले के आएगा, उसका वैल्यू गिर जाएगा। लेकिन आप गाड़ी कर्ज में लेते हो, आप सेलफोन कर्ज में लेते हो, उसका वैल्यू एक ही दिन में पचास परसेंट ख़त्म हो सकता है। तो हमको लाइबिलिटीज एक्यूमुलेट नहीं करना चाहिए, असेट्स एक्यूमुलेट करना चाहिए। तो ये बड़ा सा प्रॉब्लम है। से सातवीं पॉइंट ये सोचता है मुझे, हमें ये सोचना है कि इन्वेस्ट कैसे करें। वो इन्वेस्ट ही नहीं करते हैं। पहले आपको आप पर इन्वेस्ट करना चाहिए, स्किल बढ़ाना चाहिए, अपग्रेड करना चाहिए। बिना स्किल और अपग्रेड से आप ऊपर दुनिया में नहीं जा सकते हो, प्रमोशन नहीं मिलेगा, आप दुनिया में किधर भी नहीं जा सकते हो। तो आपको अपने ही लाइफ में इन्वेस्ट करना चाहिए। और आखिरी पॉइंट मैं बोल रहा हूँ, नेट में बहुत सारे मार्शमेलो टेस्ट है। मार्शमेलो टेस्ट हमको ये सिखाती है ग्रेटिफिकेशन डिले करने का फ़ायदा। अगर आप अपना ग्रेटिफिकेशन डिले नहीं कर सकते तो आप ज़िंदगी में फिनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते। ग्रेटिफिकेशन का मतलब है, मैंने एक सेलफोन को देखा, आज ही उसको खरीदना चाहा, मैं आज ही उसको खरीद कर घर लाया, बिना सोचकर समझे कि उसका असर मेरा बजट में क्या होगा। ऐसा करने से मैं इंस्टेंटली ग्रेटिफाई कर रहा हूँ। मैं मुझे एक डिज़ायर आया, मैंने उसे आज ही डिज़ायर को पूर्ति किया तो ख़त्म। ऐसा होने से वॉरेन बफेट बोलते हैं, अगर आप चीज़ लेते हो जिसको आपकी कोई आवश्यकता नहीं है तो आपको एक दिन आवश्यक चीज़ को बेचना पड़ेगा। अंग्रेजी में if you buy things that you do not need today, soon you will be forced to sell things you need है। आप इन सब प्रिंसिपल को ध्यान में रखकर घर से बाहर आइए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। नमस्कार, मेरा नाम Anand Srinivasan है और मैं एक पर्सनल फाइनेंस कंसल्टेंट हूँ। मैं दो यूट्यूब चैनल चलाता हूँ पर्सनल फाइनेंस के बारे में। एक Money Pechu तमिल में है। मेरे बहुत से दोस्त बोले कि मैं हिंदी में एक चैनल शुरू करूं, तो मैंने एक Paisa Bolta Hai नाम का एक हिंदी चैनल शुरू किया है। मैं पर्सनल निवेश के बारे में ही बात करूंगा। आप उसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप हिंदी नहीं जानते हैं तो पैसा करें, जो आपके दोस्त हिंदी जानते हैं उनको सब्सक्राइब करने के लिए आग्रह करें। धन्यवाद, नमस्कार।